राधे राधे। अधिकमास की पूर्णिमा। शास्त्रों में अधिकमास की पूर्णिमा का बहुत ही ज़्यादा महत्व माना गया है। पुरुषोत्तम मास भगवान विष्णु को ही समर्पित है। अधिकमास की पूर्णिमा के दिन लक्ष्मी नारायण की पूजा का विधान है। इस दिन व्रत पूजन, यज्ञ, हवन, दान पुण्य और नदी या अन्य तीर्थ स्थानों पर स्नान आदि का विशेष महत्व होता है। इस दिन किए गए दान पुण्य कई गुना फल देते हैं। जो इस वर्ष एक अगस्त को है, पूर्णिमा का जो महत्व होता है वो बहुत अधिक होता है। सूर्योदय से पहले पवित्र नदी या तीर्थ स्थान पर या त्रिवेणी में स्नान करने से महान पुण्य की प्राप्ति होती है। इस दिन अपने पूर्वजों के निमित्त दान आदि करने से या उनका तर्पण करने से उन्हें शांति मिलती है। पुरुषोत्तम मास में किए गए पुण्य कार्यों का फल कई गुना मिलता है। इस दिन अगर आप माँ लक्ष्मी और नारायण की कहानी सुनते हैं तो ये फल कई गुना ज़्यादा हो जाता है। मित्रों, चैनल पर पहली बार आए हैं तो अपने चैनल namastehindurituals को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। कथा प्रारंभ करते हैं। एक पौराणिक कथा के अनुसार अति प्राचीन समय में एक बार भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी आपस में बात कर रहे थे। भगवान विष्णु ने माता लक्ष्मी से कहा, हे प्रिय, देखो मनुष्य में मेरी भक्ति कितनी बढ़ गई है। वो सदा ही नारायण नारायण का जाप करते रहते हैं। तब माता लक्ष्मी ने कहा, हे प्रभु, यह सब आपकी भक्ति आपको पाने के लिए नहीं बल्कि मुझे प्राप्त करने के लिए करते हैं। तब श्री हरि विष्णु ने कहा, देवी, आपको ऐसा क्यों लगता है? यह सब लक्ष्मी लक्ष्मी का जाप थोड़े करते हैं। तब माता लक्ष्मी ने कहा, प्रभु, यदि आपको मेरी बात पर विश्वास नहीं हो रहा तो आप परीक्षा लेकर देख लीजिए। तब नारायण भगवान धरती पर एक नगर में एक ब्राह्मण का रूप लेकर एक धनी साहूकार के द्वार पर पहुंच गए। उस साहूकार ने उनसे उनके विषय में पूछा और उनके वहां आने का प्रयोजन भी बताने के लिए कहा। तब ब्राह्मण रूपधारी भगवान विष्णु ने कहा, मैं एक ब्राह्मण हूँ और भगवान विष्णु का भक्त हूँ। आपके नगर में कुछ दिन भगवान विष्णु की कथा और भजन कीर्तन करने की इच्छा से आया हूँ। यह जानकर उस साहूकार ने उनको अपने घर पर निवास करने के लिए कहा और अपने कुछ लोगों को भजन कीर्तन की व्यवस्था करने के लिए कहा। साहूकार ने साहूकार के लोगों ने सारी व्यवस्था कर दी और अगले ही दिन अगले ही दिन से ब्राह्मण वेशधारी श्री नारायण ने कथा वाचन एवं भजन कीर्तन शुरू कर दिया। जब भगवान स्वयं अपनी कथा कह रहे हों तो उससे अच्छा और क्या हो सकता है। उनके कथा वाचन और भजन कीर्तन में लोग मुग्ध हो जाते। श्री हरि के द्वारा श्री हरि की कथा सुनने का आनंद लेते। दिनों दिन भीड़ बढ़ने लगी और बहुत बड़ी संख्या में लोग कथा सुनने के लिए आने लगे। एक दिन माता लक्ष्मी उसी नगर में लोगों की परीक्षा लेने के लिए एक वृद्ध महिला का रूप लेकर आई। वृद्ध महिला ने वृद्ध महिला के रूप में वो एक घर के सामने पहुंची तो उन्होंने देखा कि एक महिला उस घर पर ताला लगाकर कहीं जाने की तैयारी कर रही है। तब उन्होंने उस महिला को रोक कर कहा, पुत्री, मुझे प्यास लगी है, थोड़ा पानी दे दो। उस महिला ने कहा, माताजी, मुझे प्रवचन के लिए जाना है, मुझे वहाँ पहुँचने में पहले ही देर हो चुकी है। पर उस वृद्ध महिला ने फिर कहा, पुत्री, मुझे पानी पिलाकर चली जाना। उस महिला को दया आ गई और उसने उस वृद्ध महिला को पानी का लोटा भर कर दिया। उस वृद्ध महिला ने पानी पीकर जैसे ही लोटा वापस किया, वो सोने का हो गया। महिला ये देखकर आश्चर्य से भर गई। फिर तो वो, वो उस वृद्ध से भोजन की मनुहार करने लगी। बोली, माताजी, आपको भूख भी लगी होगी, आप कहो तो भोजन भी लगा दूं। उस महिला ने सोचा, जब पानी के लिए मैंने लोटा दिया तो वो सोने का हो गया, अगर यह वृद्ध भोजन करेगी तो थाली कटोरी आदि सभी मेरे बर्तन सोने के हो जाएंगे। परंतु उस वृद्ध महिला ने मना कर दिया और कहा, पुत्री, तुझे प्रवचन के लिए देर नहीं हो रही, तू प्रवचन के लिए जा। वो स्त्री प्रवचन के लिए चली गई, परंतु उसके मन में वही बातें चल रही थी। उसने प्रवचन में आई अन्य महिलाओं को भी उस घटना के विषय में बताया। जब महिलाओं ने सुना कि एक वृद्ध को पानी पिलाने से वो बर्तन सोने का हो जाता है, तो वो भी प्रवचन बीच में ही छोड़कर उस महिला के पास उसे खोजने के लिए निकल पड़ी। जैसे जैसे सबको उस वृद्ध महिला के विषय में पता चला तो सब उस वृद्ध महिला की प्रतीक्षा करने और उसकी खोज करने और सेवा करने में व्यस्त हो गए और इस कारण से प्रवचन में जाना छोड़ दिया। इस प्रकार प्रवचन में आने वाले लोगों की भीड़ दिन प्रतिदिन कम होती चली गई। लोगों की बातें सुनकर और दिन प्रतिदिन प्रवचन में आने वाले लोगों की भीड़ को कम होता देखकर भगवान समझ गए कि लक्ष्मी जी इस नगर में आ चुकी हैं। जब यह बातें उस साहूकार तक पहुंची कि एक वृद्ध नगर में आई है और जिसके भी बर्तन में वो जल, दूध या भोजन करती है वो सोने का हो जाता है। ये बात सुनकर वो साहूकार भी प्रवचन छोड़कर उस वृद्ध महिला के पास पहुंच गया। वो वहां पहुंचकर उसने कहा, हे माता, आप सब पर कृपा कर रही हो।
और आपने मुझे अपनी सेवा का मौका ही नहीं दिया, जबकि मैंने तो अपने घर पर भगवान के प्रवचन का आयोजन कर रखा था, और आप मेरे ही घर क्यों नहीं आई? तब वृद्ध रूपी माता लक्ष्मी ने कहा, बेटा, मैं तेरे घर आती, परंतु तूने अपने घर पर प्रवचन का आयोजन कर रखा था। मैंने सोचा जब वो कथावाचक तेरे घर से चला जाएगा तो मैं तेरे घर आऊंगी। वृद्धा की ऐसी बातें सुनकर उस साहूकार ने कहा, माता, अगर आप उस कथावाचक के रहते मेरे घर नहीं आ सकती तो मैं उस कथावाचक के रहने की व्यवस्था कहीं और कर देता हूँ, आप मेरे साथ चलिए। यह कहकर वो साहूकार उनको लेकर जल्दी से अपने घर पहुंचा और ब्राह्मण रूपी भगवान नारायण से कहा कि मैंने आपके रहने की व्यवस्था धर्मशाला में कर दी है, आप यहाँ से वहाँ पर चले जाइए। तब उस ब्राह्मण ने कहा, पुत्र, अभी तो कथा में कुछ दिन शेष हैं, मैं उसके बाद तो वैसे ही चला जाऊंगा। साहूकार ने कहा, नहीं, मेरे पास इतना समय नहीं है, मेरे घर पर एक अतिथि आए हैं और मुझे उनको अपने यहाँ रखना है, इसलिए आप यहाँ से चले जाइए। तभी वृद्ध स्त्री का रूप धारण किए हुए माँ लक्ष्मी अंदर आ गई और साहूकार से बोली, तुम बाहर रुको, मैं इनसे बात करना चाहती हूँ। उनकी बात सुनकर साहूकार बाहर चला गया। तब माता लक्ष्मी ने भगवान विष्णु से कहा, प्रभु देख लीजिए, ये लोग आपकी भक्ति तो करते हैं, पर आपको पाने के लिए नहीं बल्कि मुझे पाने के लिए। अब तो आप मेरी बात मानोगे? तब भगवान विष्णु ने कहा, देवी, आपकी बात सत्य है, किंतु एक सत्य ये भी है कि आप भी यहाँ इसलिए आई हैं क्योंकि यहाँ पर मेरी भक्ति हो रही थी। मैं यहाँ साधु के रूप में प्रभु भक्ति कर रहा था और अन्य लोग भी यहाँ आकर ईश्वर की भक्ति में लगे हुए थे। इसीलिए जहाँ भी साधु महात्मा और भक्त प्रभु की आराधना करेंगे वहाँ पर आपका वास होगा। ऐसा कहकर भगवान विष्णु वैकुंठ धाम को चले गए। भगवान विष्णु के वैकुंठ धाम चले जाने के बाद उस साहूकार के घर पर नगरवासियों की भीड़ जमा हो गई। सभी लोग उस वृद्ध महिला को अपने घर ले जाकर सेवा करना चाहते थे। तब वृद्ध महिला के रूप में माता लक्ष्मी ने नगरवासियों से कहा कि मैं अब यहाँ से जा रही हूँ। सभी लोग उनसे पूछने लगे कि हमसे ऐसी क्या गलती हो गई जो आप हमें यूं छोड़कर जा रही हैं। तब माता ने उत्तर दिया, मैं तो वहीं वास करती हूँ जहाँ भगवान नारायण वास करते हैं। आप लोगों ने तो उन्हें निकाल दिया, तो अब मैं यहाँ कैसे रह सकती हूँ? वो जो यहाँ कथावाचक करते थे वो मेरे स्वामी थे। माता ने उनको अपना परिचय दिया और ये भी बताया कि किस तरह भगवान विष्णु एक कथावाचक के रूप में साहूकार के यहाँ रहे। उन्होंने कहा कि मेरे स्वामी यहाँ थे, इसलिए मैं यहाँ आई थी। अब वो यहाँ से चले गए, इसलिए मैं भी अब जाती हूँ। ऐसा कहकर माता लक्ष्मी वहाँ से अंतर्ध्यान हो गई।
बोलो श्री लक्ष्मी नारायण की जय। तो दोस्तों, जहाँ माता लक्ष्मी और श्री नारायण का वास होता है वहाँ सुख समृद्धि हमेशा बनी रहती है। जहाँ नारायण की जयकारा होता है वहाँ माता लक्ष्मी स्वयं चल कर आती हैं। कथा कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। बोलो राधे राधे दोस्तों।